Hey guys and welcome back to my another unboxing और जैसा कि आज आज आप सभी को दिख रहा है आज है एक grand, एक बड़े से बकसे की unboxing अब ये box में क्या है आपको दीखी रहा है basically इसके अंदर है एक studio monitor और दुसरे language में हम उसे बोलते हैं speaker basically ये है एक studio speaker जो की है Walt C8 ये इसका नाम है और जो लोग Yamaha के speaker नहीं ले सकते वो ये speaker क्यों लेना चीए और ये speaker लेने के क्या-क्या फायदे है और क्या-क्या इसके means amazing amazing feature है सारे आज इस वीडियो में मैं cover करने वाला हूँ so guys ज्यादा देरियना करते हुए जल्दी से फटाक से इस बड़े speaker की unboxing हम शुरू करते है so guys means अभी हमने देखा की हमारे box के अंदर क्या-क्या था means foam थी, wire था और basically हमारा speaker था लेकिन अभी मैं सबसे पहले आपको speaker के बारे में सब कुछ in detail में बताने वाला हूँ लेकिन मैं आपको recommend करूँगा कि आप लोग भी यार manual एक बार पढ़ लेना क्योंकि मैं भी manual से ही आपको बताने वाला हूँ क्योंकि मैं भी कोई अंतर यामी नहीं हूँ कि मैं को इसके बार में पूरी detail पता हूँगी क्या होता है तो जो kevlar material है इसके कारब हमको एक proper tight base मिलता है तो ये तो हो गया हमारा front panel अब ये speaker को मैं थोड़ा सा turn करता हूँ और इसके main back panel के तरफ आपको लेके चलता हूँ तो ये है हमारे speaker का back panel I hope आप सब भी को visible होगा तो सबसे पहले चलते है हम लोग इसके input के तरफ तो basically जो speaker है हमारा volts का C8 इसमें हमको multiple input panels मिलते है basically एक हमको मिलता है हमारा XLR cable के लिए और दूसरा हमको मिलता है TRS अब आप में से बहुत लोगों को अगर नहीं पता हूँगा XLR और TRS क्या रहता है तो basically जो XLR cable रहता है वो basically 3.3 pins जिसमें रहते है मेल pins रहते है उसके लिए हमारा XLR रहता है और जो हमारा TRS रहता है वो basically हमारा jack to jack रहता है जैसा उसके लिए basically हमारा TRS रहता है अब एक और एक important चीज मैं आपको बताना चाहूँगा वो है ये कितना wattage खाता है so basically ये 130 watt यूज करता है power और on an average ये 30 watt तो consume easily करता है so in case अगर आपको लग रहा हूँगा कि मैं इसको एकदम 24 घंटा चालो रखूँगा और एकदम high frequency में और एकदम means loud noise के साथ इसको बजाऊँगा तो मैं आपको recommend करूँगा कि वैसा मत करो या थोड़ा सा इसको भी means ये भी insan नहीं है लेकिन ये भी एक machine है तो इसको भी थोड़ा सा आराम दो थोड़ा सा कम मतलब थोड़े दिर के लिए इसको off भी कर दो क्योंकि 130 watt मतलब बहुत ज्यादा होता है सो आपकी बिजली भी बचेंगी और आपकी speaker की life भी बढ़ेंगी सो अभी चलते हैं ये basically इसका volume नौब है जैसा कि आपको देख रहा है ये तो common सी बात है अब हम चलते हैं इसका एक amazing feature जो कि इन्होंने दिया है बहुत सारे means studio monitor रहते हैं उस पर हमको नहीं मिलता है वो है acoustic space panel सो अब ये acoustic space panel basically ये क्या करता है सो अगर आपका जो area है studio area है अगर बहुत बड़ा है एक अच्छा का सा hall है आपका तो मैं आपको recommend करूंगा कि इसको आप करो flat के उपर ठीक है लेकिन अगर आपका एक normal सा room है basically 10 by 10 का या 15 by 15 का अगर आपका room है तो मैं आपको recommend करूंगा कि इसको center पर रखो जो कि है minus 2 dB हमारा लेकिन अगर आपका छोटा सा small सा setup वाला studio है तो मैं आपको recommend करूंगा कि आप minus 4 पर रखो अब आप बोलोंगे यार इतना महेंगा मैंने खरीदा है speaker minus 4 पर रखके क्यों बजाओ तो इसका reason यह है अगर आप minus 4 पर नहीं रखोंगे तो आपको एकदम heavy boom मिलेंगा हो सकता है आपके society उपर में जो रहते है वो नीचे आ कि आपको चमाट भी मार सकते है या आपको गाली भी दे सकते है so आपके उपर है रखना है तो रखो अगर आप manage कर सकते हो तो manage भी करो आपके उपर है so basically यह हो गया यह हमारा basically on off वाला knob है और यह है हमारा supply wire अब मैं आपको supply wire के बरे में बताता हूँ so basically supply wire के बरे में क्या बता हूँ यह basically हमारा 3 pin वाला supply wire है जिसकी build quality काफी ज्यादा अच्छी है काफी थिक wire है अभी मैं इसको खोलता नहीं हो क्योंकि नया नया काफी अच्छा लग रहा है so basically हमारा 3 pin supply wire है जो की अच्छे build quality का है अब मैं आपको एक और एक चीज के बारे में बताना चाहूँगा वो है हमारा यह फोम so यह भी अच्छा है यार पूरा seal pack वगेर है तो मैं इसको खोलूंगा नहीं लेकिन आपको इतना मैं बताऊंगा चलो मैं इसको खोली देता हूँ so इसको खोल देते हैं अम लोग यार यह packing इन लोग ने निक्या यार बहुत सही किये मतलब कुछ भी बोलो मतलब यामा के भी हमने speaker खरीद है अगर आपने यामा का वीडियो नहीं देखा है तो उपर मैं i button पर link देतूँगा plus description में भी आपको link देतूँगा वहाँ पर जाके देख लो so basically यह हमारा फोम है कचरे को रखता हूँ side में तो अब यह आप लोग ध्यान से देखूंगे न तो हलका सा यहाँ पे एक arch बना हुआ है यह arch basically क्यों बना हुआ है अगर आपका flat surface है गलती से रहते है न किसी-किसी कोई music producer रहते है इसके घर में बच्चे रहते है तेज भाग के आएंगे धक्का मारेंगे गया हमारा speaker पानी में तो basically उसके लिए यह arch बना हुआ रहता है ताकि आपको जो speaker है अगर आपका धक्का वगर भी लगे तो बस हलका सा हलके वो stable रहे तो उसके लिए लेकिन अगर आपके घर में बच्चे नहीं है आपको थोड़ अगर आपको दिख रहे होंगी कि हलकी सी निक्या यहां से incline से decline होते हुए गई है ताकि जो आपका base है वो proper stable रहे तो यार देखो यार उन्होंने foam भी त्य अच्छी दिये और इतनी ज्यादा technique proof उन्होंने foam बनाई है तो हमारे foam के बारे में हो गया अब हम चलते है इसके थोड़े से electrical वाले pallet के तरफ जो की है और electric मेरे को निक्या explain करना है बहुत मज़ा भी आता है क्योंकि मैं खुद एक electrical engineer हूँ तो नीचे हमारा निक्या एक छोटा सा उसने fuse दिया है तो बेसिकली आप में से सब लोग को पता हूँगा fuse क्यों रहता है और क्या काम करता है बेसिकली fuse जितना भी हमारा leakage current रहता है या कभी अचानक से अगर कई का transformer फूटा या बिजली गिरी तो बेसिकली हमारा speaker damage नहीं होगा यह जो fuse है यह fuse उड़ जाएंगा जो कि आप easily change भी कर सकते हो यहाँ पे इन्होंने easily 2 screw दिये इसको निकाल के आप दूसरा एक fuse लगा भी दिये उसको मतलब एक तरह का उसका outlet है उसको बहार लाने के लिए यह use होता है so मैं आप लोगों को recommend करूंगा कि अगर आप इसको एकदम दिवाल से चिपका के लगाने का सोच रहे हो तो please यार वैसा मत करो क्योंकि वापस नहीं क्या वो दिवाल से टकरा के वापस ही आएं तो इसको थोड़ा सा एक means one hand मतलब इतना सा distance पे कम से कम इसको रखो तो I guess so मैंने सारी चीजे आपको इसके बारे में बता दिये और अब भी मैं आपको नहीं क्या इसके build quality के बारे में बताना चाहूंगा जो की एकदम hard वाला आपको आवास भी आ रहा हूंगा एकदम hard वा इन डीटेल में भी अगर मैं आपको बताना चाहूंगा तो 1.25 इंच का wood से ये पूरा means इसका पूरा मतलब outer background पूरा इसका बना हुआ है so अगर आपको ये speaker खरीदना है तो मैं आपको link इसकी description में दे दूँगा सबसे पहले तो speaker को turn कर दे तो काफी जादा heavy भी है यार speaker ये अब हम इसके price के बारे में बात करते हमने जो ये speaker है वो खरीदा है 21999 में मतलब 22,000 का हमने ये speaker खरीदा है बजाओ से और अगर मैं आपको बोलू कि आप हो सकता है आपको और भी discount मिले या हो सकता है आपको एक अच्छी deal भी मिले बजाओ के साथ तो इसलिए मैं आपको recommend कर रहा हूँ कि नीचे नीचे में बजाओ का आपको link भी दे दूँगा आप वो link पे जाओ वहाँ पे उनके numbers भी दिए अगर आप उनके numbers से direct उनको contact करते हो अगर आप उनको बोलते हो कि हमको world का C8 या फिर world के कोई भी और series का अगर आपको speaker चाहि लेकिन ये worth it product भी था अब एक चीज़ मैं आपको और बताना चाहरा हूँ कि ये speaker हमने क्यों खरीदा जबकि हमारे पास yamaha के means hs8 है hs5 है hs7 है हमारे पास ये speaker है और हमने hs8 की unboxing भी किये तो मैं फिर से वो चीज़ बोल रहा हूँ अगर आपने hs8 की unboxing नहीं देखिये त मतलब 40,000 के उपर आता है और बहुत ज़ादा महेंगा है मतलब मैं ये completely agree करूँगा कि वो speaker बहुत ज़ादा अच्छा है लेकिन महेंगा भी होता ही है और अगर हम इसके तरफ देखे तो ये totally उससे half से भी कम price में हमको मिल रहा है मतलब around 22,000 में हमको मिल रहा है और guys मैं कि मैं 5 इंच का speaker खरीतता हूँ Yamaa का या 5 इंच का speaker खरीतता हूँ VOLT का या कोई भी other brand का खरीतता हूँ मेरा काम हो जाएगा क्योंकि starting में मेरे को क्या करना है starting में मेरे को सीखना ही तो है और means छोटे clients के लिए तो means बनाना है गाने या फिर music produce करना है लेकिन please यार ऐसी गल quality रहेंगी न वो उतनी अच्छी नहीं रहेंगी जो आपको एक 8 इंच के speaker से मिलेगी so मेरी एक advice है ये 8 इंच का वोल्ट का speaker है जो कि आपको 22,000 मिल रहा है Yamaa कलोंगे तो around 30,000 के आसपास वो आता है so क्यों ऐसा कर रहे हो यार एक अच्छे base वाला एक means जिसमें inbuilt हमको woofer क कि अच्छी quality मिलती है वो speaker खरीदो तो बस मेरी यही आप से एक advice थी तो बस आज के वीडियो में इतना ही था I hope आपको मेरा आज का वीडियो अच्छा लगाऊंगा अगर अच्छा लगा है तो do it the like बटन और अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो please यार subscribe करो ऐसे ही और भी ज्यादा amazing video amazing content आपको मेरे इस चैनल पे देखने को मिलेंगे so जल्दी मिलता है तब तक के लिए bye bye